अस्सलाम अलेकुम वेलकम बैक टू देसितर का विदार जे आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अमेजिंग जीरो कोस्ट शिक्स टिप्स अंड ट्रिक्स लेकर आई हूं उमीद है कि आप लोगों को बहुत ही पसंद आएंगी तो चलते हैं टिप नंबर वन की तरफ आपने कोई भी जूते वाला शूस वाला बॉक्स ले लेना है और उसको अपने कटिंग बोर्ड के नीचे रख लेना है जब भी हम कोई सब्जियं वगरा काड़ते हैं तो इस तरहां उनके जो छिलके वगरा होते हैं वो इस तरहां हम डाल सकते हैं इस तरहां हम डाल सकते हैं इस तरीके से और हमने सिरफ ये पार्ट लेना है इस तरह से और इसी तरह आप step by step कर दे जाएगा और इसके सुराख कर लेने हैं और इसके अंदर कोई भी आप इलास्टिक वाली बैंड ले लीजए रबर ले लीजए और इसको इसके अंदर इस तरह से अच्छी तरह से बांद लेंगे इसके हमने नोड लगा लेनी है तो ये हमारा टूल बनकर त्यार हो गया है इस टूल का फाइदा ये है कि जब भी हम कोई भी सबसी बगरा काटेंगे तो हमारी फिंगर बिलकुल सेव रहेगी तो बहुत ही अमेजिंग टूल है जरूर ट्राइ केज़ेगा चलते हैं अब हम अपनी टिप नमबर 3 की तरफ सबस मर्चों को काटना और चौप करना बहुत मुश्किल काम होता है क्योंकि ये हाथ पर एक दफ़ा लग जाएं तो ये बहुत ही जलन करती है तो आप एक स्टील का ग्लास लीजिए और इस मदद से चौप करना शूरू कर दीजिए इससे आपके हाथों पर भी नहीं लगेंगी और अच्छे तरीके से चौप हो जाएंगी तो चलते हैं अपनी टिप नमबर 4 की तरफ अगर आप अंडे में से सफेदी को अलग करना चाथे हैं तो ये बहुत ही असान सी ट्रिक है जिसकी मदद से आप असानी से अंडे की सफेदी और जर्दी को अलग कर सकते हैं इसके लिए आपने चावल बनाने वाला चमस लेना है और इस तरह से इसके ओपर अंडे को तोड़ लेना है तो ये हमारी जर्दी अलग हो गई है और सफेदी अलग हो गई है चलते हैं टिप नेमबर फाइफ की तरफ किसी भी किसम के पैकिट्स हों मसाले जात हों बचों की सलांटी या बिस्किट्स के पैकिट्स वगरा हों एक दफ़ा खुल जाएं तो दोबारा बंद करना बहुत मुश्किल हो जाता है हमने कRY करना है रोटियं बनाने वाला च्षिम्टा लेना है और इसको आग के ओपर रखकर थोड़ा सा गरम कर लेना है इस तरीके से दोनों साइर्ड को हमने सील कर देना है याद रहे कि ये जादा ना गरम हो और ना ही जादा थंडा हो बस इसका तंप्रेशर नॉर्मल होना चाहिए चलते हैं टिप नमबर 6 की तरह मट्रों को बेहद असान तरीके से और कम वक्त में निकालने के लिए 2-3 मिनट के लिए हम स्टीम दे देंगे और फिर स्टीम दे हुए मट्रों को इस तरीके से स्टील के गलास की मदब से निकालना शुरू कर देंगे यह बहुत ही असान तरीका है इस तरह से आपके मट्र बहुत ही असानी से और कम वक्त में निकल जाएंगे दूसरे तरीके में आपने स्ट्रीम दे हुए मटरों को एक कपरे में डाल देना है और इसको अच्छी तरीके से、 दोनों हाथों की मदद से इस तरहां से मس़लना शुरू कर देना है ये देखें कि आदे मटर हमारे निकल गए हैं फिर दूसरी तरफ से भी हमने इसी तरीके से इसी तरह से मसलना है इसी तरह से मटर हमारे निकल जाएंगे और हमने इनको अलग करके एक लियादा बाउल में डाल देना है इसी तरह की मज़ीद इन्फरमेटिव एंड मज़िदा टिप्स के लिए मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए सबस्क्राइब कर दीजिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अल्ला हाफेज